सो स्वागत, वंदन, अभिनंदन, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आज अच्छे होंगे। आज का मार्केट कंडीशन थोड़ी सी ग्रीन सिग्नल देखने को मिली, लेकिन क्या ये ग्रीन सिग्नल ग्रीन रहेगा? क्योंकि यहां एक बहुत बड़ा ट्रैप हो सकता है। सबसे पहले जब तक आपके पास वीडियो आएगी आपको बताना चाहूंगा कोई लमसम का आज अपॉर्चुनिटी नहीं बन रहा है। अगेन मैं यही कहूंगा, यहां कैश आपको अभी बचा के रखना है। रीजन क्या है उसके बारे में आज की वीडियो में बात करेंगे कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो हमने कल देखा था कि यार अगर इस सपोर्ट पे निफ्टी 50 टिका रहेगा आने वाले दो से चार दिन, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, उसके बारे में बात करेंगे। और यस, ntpc green energy का आईपीओ आ गया है, अप्लाई करना चाहिए कि अभी थोड़ा सा वेट करना चाहिए, इसके बारे में बात करने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले थोड़ी मार्केट की कंडीशन। यस, निफ्टी 50 सबसे पहले जो कल हमने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात की थी कि यार तेईस हजार छह सौ से तेईस हजार आठ सौ के बीच में ये सपोर्ट इंपॉर्टेंट है और अभी लगभग उसी सपोर्ट पे ये निफ्टी 50 खड़ा है। और देखा जाए लेकिन कंडीशन पता है क्या है, यहां ज्यादा खुश होने वाली बात नहीं हो सकती क्योंकि इसको मार्केट ने स्टेबल रखना है। आने वाले दो से तीन दिन अगर ये स्टेबल रहेगा बहुत अच्छी बात हो सकती, नहीं तो अगेन एक अपॉर्चुनिटी बनेगी। अब मार्केट में अच्छी खासी तेजी भी देखने को मिली और उसके कारण आज Sensex लगभग हजार पॉइंट ऊपर उठा। सबसे अच्छी बात है, जो लोग ये डर रहे थे कि सर स्मॉल कैप में मिड कैप में निवेश करना खतरे से खाली नहीं है, इसके लिए मैं आपको बताना चाहूंगा अगेन कि जब भी मार्केट में थोड़ी सी भी तेजी देखने को मिल सकती है, सबसे ज्यादा मोमेंटम मिड कैप स्टॉक्स में होते हैं, जो छोटे स्टॉक होते हैं जहां आप निवेश करते हो, जो स्मॉल कैप के फंड्स निवेश करते हैं, मिड कैप के फंड्स निवेश करते हैं, तो डरने की बात नहीं है। कल के वीडियोस में कुछ कमेंट आए थे स्मॉल कैप को लेके, वीडियो शाम को आपके पास आएगी, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि अगर इस तरीके से मार्केट उठता है सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा बेनिफिट होता है स्मॉल कैप मिड कैप से। तो ये तो रीजन रहा, लेकिन सबसे बड़ा रीजन और खासकर सरकारी कंपनियों को लेकर उसके बारे में जरूर बात करूंगा क्योंकि काफी लोगों को आइडिया नहीं था, पता भी नहीं है। कुछ रूल्स बदले हैं और कुछ रूल्स के बाद अब यहां निवेश करने का मौका हो सकता है सरकारी कंपनियों का। इसके बारे में कमेंट सेक्शन जरूर मुझे बताना कि क्या यहां फंड्स, खासकर डिफेंस फंड्स और पीएसयू स्टॉक्स में तेजी देखने को बनेगी कि नहीं बनेगी। रिसेंटली डिपमेप का डेटा आया, उन्होंने कुछ रूल्स बदले सरकारी स्टॉक को लेके, पीएसयू गाइडलाइंस जारी हुई है जो हमारे लिए और कंपनियों के लिए बहुत अच्छी है और इसीलिए आज पीएसयू स्टॉक्स में तेजी देखने को मिली है, मतलब PSU shares. अब काफी लोगों को जिनको नहीं पता है कि पीएसयू स्टॉक्स कौन-कौन होते हैं, मैं आपके सामने डेटा बता देता हूं। देखो, पीएसयू स्टॉक्स में Power Finance Corporation of India, Coal India, Oil Natural Gas, NTPC, Bharat Petroleum, Natural Mineral Development, NMDC कहते हैं, REC, Oil India, Central Bank of India, Indian railway, IRFC, GAIL, housing, NHPC, NLC, Cochin shipyard, Indian oil corporation, UCO, इन कंपनियों के लिए थोड़ी सी अच्छी खबर है। आप देख सकते हैं बहुत बड़ा डेटा है जिसमें Bharat electronics, Bharat dynamics, Hindustan copper, NBCC, Bharat electronics, लंबी लिस्ट है, गूगल कर लेना आप लोग, वहां से आपको मिल जाएगा टोटल कंप्लीट लिस्ट। अब देखो क्या रूल्स बदले हैं, वो चीज आपको देखना बहुत जरूरी है। सबसे पहले डिविडेंड, बोनस, शेयर स्प्लिट और बाई बैक को लेके बहुत अच्छा रूल बदला है, जिसके कारण आज पीएसयू स्टॉक में तेजी देखने को मिली है। तो जो लोग रोते थे ना पीएसयू स्टॉक में पैसा नहीं बनता, सर बनेगा, ये रूल्स होने के बाद तो और अच्छा बन सकता है। सबसे पहले डिविडेंड, अब क्या हो चुका है कि अब कोई भी कंपनी अगर प्रॉफिट होता है तो सर प्रॉफिट का 30% या नेटवर्थ का 4% आपको ऐसे डिविडेंड देना पड़ेगा। तो यहां फोकस उन कंपनियों पे रख सकते हो जो कंपनियों में अच्छे खासे डिविडेंड मिलते हैं। वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में मेंशन करना, वीडियो जरूर बनाऊंगा। और अभी तक अगर पसंद आ रही वीडियो, फटाफट वीडियो को लाइक कर दो। तो सबसे पहले कंपनी का अगर प्रॉफिट है 30% का, सर प्रॉफिट का 30% आपको डिविडेंड देना पड़ेगा। बोनस में अगर पेड अप कैपिटल 20 गुना ज्यादा है तो सर आपको बोनस भी देना पड़ेगा। सर शेयर स्प्लिट अगर होता है, अगर एक के बदले अगर 150 फेस वैल्यू होती है तब शेयर स्प्लिट हो सकता है, लेकिन फायदा अपन को डिविडेंड में ज्यादा होना है। और इंपॉर्टेंट क्या है, बाई बैक, जिसमें कंपनी के लोग खुद कंपनी के शेयर्स खरीदते हैं, तो 3000 करोड़ का नेटवर्थ होना चाहिए 1500। लेकिन काम की चीज पता है क्या है इसमें, काम की चीज अपनी है डिविडेंड वाली। तो यहां जो सरकारी शेयर हैं सर उसमें आप फोकस रख सकते हो, और यही कारण है कि आज सरकारी जो शेयर्स में उसमें थोड़ी सी तेजी देखने को मिली। कोल इंडिया के बारे में बात किया जाए, चार रुपीज यहां कोल इंडिया में हुआ। आप पीएफसी स्टॉक की बात किया जाए, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन पंद्रह रुपए हो गया। तो बहुत सारे स्टॉक हैं और साथ ही साथ यहां बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक ने काफी सपोर्ट किया है। तो आप समझ सकते हैं कि स्टॉक में अगर तेजी देखने को बनती है तो डेफिनेटली आपको यहां जो फंड्स होते हैं, खासकर पीएसयू फंड्स होते हैं सर, वहां भी तेजी देखने को मिलेगी। और अगर पीएसयू फंड्स में तेजी देखने को मिलती है तो सर एटी ईटीएफ, इसका हमने डिस्क्रिप्शन में मेंशन भी किया है कि ईटीएफ के बारे में ही बताएंगे सर। ईटीएफ के लिए इस समय सीपीएसई ईटीएफ पे आप निवेश कर सकते हो। वो सीपीएसई ईटीएफ में क्यों कह रहा हूं मैं, क्योंकि सीपीएसई ईटीएफ खासकर जितने भी सरकारी कंपनियां होती हैं सीपीएसई ईटीएफ उसको सपोर्ट करता है। देखा जाए स्टॉक सब कुछ इसी में है, तो आप सीपीएसई ईटीएफ में भी निवेश कर सकते हो। 12 से 15% की गिरावट हो चुकी है। तो ये जो रूल आया है ना, ये रूल तुरंत आपको पैसा नहीं देगा, समय लगेगा, थोड़ा-थोड़ा समय लगेगा, लेकिन यस, जो एक मायूसी छाई हुई थी पीएसयू स्टॉक्स को लेके ये बदलाव के बाद थोड़े एक्शन वहां देखने को मिल सकते हैं, राइट। एनटीपीसी जो आईपीओ ग्रीन एनर्जी का आया उसके बारे में बात करेंगे, तो थोड़ा सा मेरी राय क्या है इसके बारे में समझ लो, फिर इसके बाद हम समझेंगे ये आईपीओ कब से स्टार्ट है, सब्सक्रिप्शन कब से स्टार्ट है और कब आप अप्लाई कर सकते हो, राइट। सो सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आप लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई कर रहे हो सर, लिस्टिंग गेन की संभावनाएं थोड़ी सी कम जताई जा सकती है, लेकिन अगर इस आईपीओ के आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करना चाह रहे हो, लाइक दो से तीन साल तक होल्ड करना चाह रहे हो सर, ntpc green energy एक अच्छा आईपीओ हो सकता है, क्योंकि देखा जाए ग्रीन एनर्जी सेक्टर और ग्रीन एनर्जी सेक्टर में जिस तरह सरकार काम कर रही है, थोड़ा सा एक इमर्जिंग सेक्टर है, एक प्रॉमिसिंग सेक्टर भी देखा जा रहा है, तो एनटीपीसी को लेके आप यहां अप्लाई जरूर कर सकते हो। मैं यही कहूंगा कि अगर आपको इस मिलता है आईपीओ सर, यहां आप लिस्टिंग गेन में प्रॉफिट तो निकालना ही, खासकर अगर प्रॉफिट नहीं बना सकते हो तो आप इसको कम से कम दो से तीन साल तक होल्ड कर सकते हो, जहां आपका पैसा अच्छा खासा मल्टीप्लाई हो सकता है। जीएमपी के लिए थोड़ा सा वेट करते हैं, तो आज पहला दिन है, वीडियो आपके पास लगभग दो बजे तक आएगी, तो पहला दिन है तो वेट करते हैं दो से तीन दिन तक, जहां आपको जीएमपी प्रॉपर देखने को मिलेगा। चलो थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि इसके बारे में डिटेल आप खुद चेक कर सकते हो यार, चित्तौड़गढ़ डॉट कॉम पे जाके कर सकते हो। टोटल जो इनका इशू प्राइस है लगभग टेन थाउजेंड करोड़ का इशू प्राइस है, एंड जो, जो फ्रेश है लगभग बानवे करोड़ का है। देखा जाए आज से सब्सक्रिप्शन स्टार्ट है, डिटेल है आपको देखो, आज से सब्सक्रिप्शन स्टार्ट है, क्लोज लगभग बाईस तारीख को क्लोज हो जाएगा, अलॉटमेंट होगा पच्चीस नवंबर को, रिफंड आपको मिल जाएगा बहुत जल्दी लगभग छब्बीस नवंबर को, और डीमेट अकाउंट में आपको छब्बीस नवंबर को दिखने लगेगा। लिस्टिंग होगी सत्ताईस नवंबर को, राइट। सो देखा जाए इसका जो लॉट साइज है आप देख सकते हैं, अगर आप एक लॉट लेते हैं एक सौ अड़तीस शेयर्स आपको एक लॉट में दिखेगा। रिटेलर कम से कम तेरह लॉट ले सकते हैं, मतलब आप हम जैसे लोग तेरह लॉट ले सकते हैं, जिसका जो प्राइस होगा लगभग एक लाख तिरानवे हजार सात सौ बावन। एक लॉट अगर ले रहे हो तो चौदह हजार नौ सौ चार मैक्सिमम वाला जो ऑप्शन दिखेगा, बॉक्स पे क्लिक करना, आपको तुरंत अप्लाई हो जाएगा। एच एन आई फोर्टीन मिनिमम और मैक्सिमम सिक्सटी सेवन और B H N I sixty eight पे कर सकते हैं, ठीक है ना। अब यहां थोड़ा सा डिटेल आपको बताना चाहूंगा कि जिसकी फेस वैल्यू है सर दस रुपए की फेस वैल्यू है और प्राइस बैंड एक सौ दो से एक सौ आठ है। तो ध्यान रखना जब अप्लाई कर रहे हो ना एक सौ आठ पे ही क्लिक करना, जो आपको मैक्सिमम बिडिंग प्राइस है आपको एक सौ अड़तीस का शेयर मिलेगा। चलो ये चीज तो हो गया। आईपीओ डेट उन्नीस नवंबर से बाईस नवंबर है, बहुत ही सिंपल डेट आपको मिल गई, ज्यादा इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। लेकिन कुछ नाम आ रहे हैं मैं आपको कुछ नाम दिखाना चाहूंगा जो खासकर जो एंकर लिस्ट है, एंकर लिस्ट में से 10,000 करोड़ में से 3,960 एंकर लिस्ट है, जिसमें कुछ डीआईआईज और एफआईआईज की इसमें अच्छी खासी इन्वेस्टिंग है। तो बहुत सारे एलआईसी हो गया, mutual funds, Nippon Life, Aditya Birla Sun Life, DSP mutual fund, Canara Robeco mutual fund, SBI life insurance, तो ये सारे एंकर लिस्ट हैं, मतलब इनकी इन्वेस्टिंग इस आईपीओ में की जा रही है। अब एफआईआईज में देखा जाए तो एफआईआईज बहुत सारे हैं, Morgan Stanley, New York State Teachers Retirement System, Government of Singapore, ये सारे बड़े-बड़े नाम हैं जिनका पैसा इसमें आईपीओ में लगा है। तो मुझे इसमें जरूर बताना कि आप लोग इसमें से कितने लोग आईपीओ अप्लाई कर रहे हो। और यस, आज की वीडियो में सिंपल मैं यही कहना चाहूंगा, समराइज, सर मार्केट अच्छा है, थोड़ा खुश नहीं होना है, कुछ लेवल इंपॉर्टेंट है, अगर ये लेवल ब्रेक नहीं करता है सर यहां अच्छी खासी खरीदारी का मौका मिलेगा। तो ये नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा, क्योंकि इस सपोर्ट को निफ्टी को कम से कम 2 से 3 दिन तक रहना बहुत जरूरी है। लमसम अभी मत करो, पैसे बचा के रखो। और यस, स्मॉल कैप को लेके जो डर आपके मन में है ना, इसकी वीडियो शाम को आने वाली, जरूर चेकआउट करना। चैनल पे नया सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पसंद आए दिल से जरूर लाइक करना। राइट, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।